हेलो दोस्तों, फिर से आज YouTube पे टॉप 5 न्यू अपडेट आया है, जो कि आज की इस video में मैं आप लोग को बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि इन सभी अपडेट को आप कैसे अपने मोबाइल से यूज़ कर सकते हैं और आपको कैसे यूज़ करना है। इसलिए इस video को पूरा कंप्लीट देखना है और अगर आपको video पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो नीचे आ रहे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। तो दोस्तों अब चलिए video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों जो पहला अपडेट है वो है Affiliate Ad Control. यानी दोस्तों इससे क्या होगा कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी यूट्यूब चैनल पे कौन सा ऐड दिखाई दे या आप कोई भी ऐड को आप ब्लॉक करना चाहते हैं तो आप वो खुद से कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये अपडेट बहुत ज़्यादा बढ़िया है। लेकिन दोस्तों अगर आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज नहीं है तो ये आपके लिए कोई भी काम का अपडेट नहीं है। अब दोस्तों बात करते हैं सेकेंड अपडेट के बारे में। तो दोस्तों सेकेंड अपडेट है चैप्टर को लेकर, टाइम स्टाम्प को लेकर। जैसा कि दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया था कि आप अपने video के डिस्क्रिप्शन में आपको टाइम स्टाम्प करना चाहिए, लेकिन दोस्तों बहुत सारे लोग अपने video में टाइम स्टाम्प अच्छे से सेट नहीं कर पा रहे थे, वो अपने video में चैप्टर ऐड नहीं कर पा रहे थे। तो दोस्तों यहाँ पे YouTube ने एक नया अपडेट लाया है और इससे अब क्या होगा, सिर्फ आपको एक सेटिंग करना पड़ेगा अपने video में और यहाँ पे आपके वीडियो हर एक video में ऑटोमेटिक चैप्टर ऐड हो जाएगा, यानी टाइम स्टाम्प ऐड हो जाएगा। यहाँ से आपको खुद से नहीं लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये भी अपडेट बहुत बढ़िया है। अगर आपके चैनल पे टाइम स्टाम्प काम नहीं कर रहा था तो दोस्तों आप इस ट्रिक को अपने चैनल पे अप्लाई कर सकते हैं और टाइम स्टाम्प को ऐड कर सकते हैं। और दोस्तों तीसरा अपडेट है वो है एवरग्रीन वीडियो के लिए। अगर आपको पता नहीं है कि एवरग्रीन वीडियोज़ क्या है तो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि दोस्तों मैं ये अपडेट के बारे में बता रहा हूँ तो ये जो वीडियो है सिर्फ 48 घंटे या फिर एक दो दिन तक चलेगा, उसके बाद सभी लोगों को अपडेट के बारे में पता चल जाएगा और ये वीडियो डाउन हो जाएगा यानी रुक जाएगा। लेकिन दोस्तों जो एवरग्रीन वीडियोस होता है वो हमेशा चलता है। अगर आपने अभी तक वो, अगर आप अभी एक एवरग्रीन वीडियो बनाते हैं तो वो एक साल बाद भी उसमें भी बहुत ज़्यादा व्यूज़ आता है। जैसा कि दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया था remove copyright claim, तो दोस्तों उसमें अभी भी व्यूज़ आ रहा है और उसको मैंने बहुत दिन पहले अपलोड किया है, तो वो एक एवरग्रीन वीडियो है। अब दोस्तों यहाँ पे YouTube ने इसमें क्या अपडेट लाया है, तो दोस्तों यहाँ पे एक अलग आपको एवरग्रीन वीडियो का पूरा एनालिटिक्स दिखाने वाला है। इससे आपको पता चलेगा कि किस तरीके से एवरग्रीन वीडियोस चलता है, उसका पूरा डिटेल्स आपको अलग से दिखाई देगा। इससे आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा और आप आगे जो भी एवरग्रीन वीडियोस बनाएंगे जो कि हमेशा चलता है उसको आप अच्छे से ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, उसको अच्छे से एसईओ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये भी अपडेट बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अगर आप एक Youtuber हैं तो इसको भी आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं फोर्थ अपडेट के बारे में। और दोस्तों ये जो अपडेट है ये है येलो डॉलर से रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो आपको येलो डॉलर के बारे में पता होगा। जिस भी video में येलो डॉलर हो जाता है उस video में लिमिटेड एड्स आता है और उससे उस वीडियो से ज़्यादा अर्निंग भी नहीं होता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग को एक अपील करने का भी ऑप्शन मिलता था, लेकिन वो सिर्फ क्रोम ब्राउजर में ही मिलता था। लेकिन दोस्तों इस अपडेट के बाद अब क्या होगा कि आपको वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में भी येलो डॉलर का अपील करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों ये भी बहुत बढ़िया अपडेट है, इसको भी आप अपने मोबाइल से यूज़ कर सकते हैं अगर आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो गया है तो।
अब दोस्तों बात करते हैं फिफ्थ अपडेट के बारे में। और दोस्तों ये जो पांचवा अपडेट है बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अगर आप एक न्यू क्रिएटर हैं, आपका यूट्यूब चैनल अभी तक ग्रो नहीं हुआ है, तो इस अपडेट को आपको जरूर यूज़ करना चाहिए। अब दोस्तों अपडेट क्या है, तो दोस्तों ये अपडेट है हैशटैग को लेकर। जैसा कि दोस्तों मैंने आप लोग को वीडियो बनाकर बताया था कि यूट्यूब में ऑटो हैशटैग आने वाला है, तो दोस्तों वो तो अभी तक नहीं आया है, लेकिन वो बहुत जल्द आ जाएगा। लेकिन ये जो अपडेट है ये थोड़ा सा अलग है। अब क्या यहाँ पे आपको YouTube ट्रेंडिंग सेक्शन में दिखाएगा कि कौन-कौन सा हैशटैग इस वीक या फिर इस मंथ में ट्रेंड कर रहा है, YouTube पे सबसे ट्रेंडिंग हैशटैग कौन सा है। और आपको अगर पता चल जाता है कि ट्रेंडिंग हैशटैग कौन सा है और उसको अगर आप अपने वीडियो के टाइटल में या फिर डिस्क्रिप्शन में यूज़ करेंगे तो आपका जो वीडियो है वो भी रैंक कर सकता है, आपके वीडियो पे ज़्यादा व्यूज़ आ सकता है। तो दोस्तों इस अपडेट को भी आपको यूज़ करना चाहिए और इससे आप अपने वीडियो पे ज़्यादा व्यूज़ लेके आ सकते हैं। तो दोस्तों बस यही था टॉप फाइव अपडेट। आपको इन पांच अपडेट में कौन सा अपडेट सबसे ज़्यादा बढ़िया लगा आप ये नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें। और अगर आपको इस अपडेट से रिलेटेड, इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।